अम्बाला म्याज जिला कस्ट निवारन समिती की बैठक हुई जिसमें परिवेहन आवास एमें जेल मंत्री क्रिशन पवार ने लोगों की समस्याइं सुनी इस मौके पर बारा समस्या उनके सामने पहुंची जिन में से बारा समस्याओं का निप्टान कर दिया गया तेरा महीने बाद हुई जिला कस्ट निवारन समिती की बैठक में नौ पुरानी वे तीन नई शिकायते पहुंची जिन में से परिवेहन आवास एमें जेल बंत्री क्रिशन पवार ने चार समस्याओं को मौके पर निप्टा दिया क्रिशन पवार ने कहा यह है उनकी पहली मीटिंग थी आगे से जो मीटिंग होगी उस पर पूरे तरीके से नजर रखी जाएगी और आगे की बैठक समय पर होगी उन्होंने कहा कि यदि कोई अधिकारी मीटिंग से नदारद रहेगा तो उस पर कार्यावाई की जाएगी 13 महीने बाद हुई मीटिंग जादा लंबी नहीं चली लेकिन अधिकारियों की सुस्ति जरूर देखी गई मीटिंग में मंत्री जी समस्या सुनने में व्यस्त थे तो वहीं अधिकारी उंगते हुए नजर आए जब कैमरा उन पर पड़ा तो साथ में बैठे अधिकारियों ने उन्हें हिलाया तो साहब काफी देर बाद टूटी नियंद के बाद अंगडाईया लेते रहे इसके लिए इन्वेस्टिकेशन तो पुलिस करेगी तो लेकिन जहां तक मेरे पास रिपोर्ट है कि वो च्यार लोग अंदर मिलने के लिए जहां पर हमारी पार्किंग हो आपनों गाड़ी खड़ी की उसके बाद अंदर 20 मिन्ट में से क्यों नो मिन्ट को आपर CCTV कैमरे जैसे कि वो बाहर आए तो उन्हों ने का कि लोग ज्यादा खड़े हैं कभी अमारे साथ को जगड़ा ना हो जाए हमें यहां से शुरुक्षित निकालें तो हमारे करमचारियों उस गाड़ी को थोड़ा नजदीक बुला करके जो पार्किंग से तो लोग पारक बता रहे ह तक वहा तक वहा तक उनको फड़ा करके बार निकाले बात कर सब्सक्राइं आए Wireless की जेल में व्यरुज्य पीद ले अमन वाला चैन्टर जेल में हनी प्रीप दे मिलने पहुंचने के मामले में जांच की बात की तो जेल मंत्री पहले ही इस बारे में जांच की बात कह चुके हैं उन्होंने कहा कि जेल में 9 मिनट तक ही हनीपीत का परिवार मिला है इसकी सारी CCTV रिकॉर्डिंग है आप पर अपर आप अपड़देग एवन नूस